उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री युगी आतित्यनाज जी, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री स्रिमान सिवराची जी चवान, गुजरात के मुख्यमंत्री स्रिमान वीजयरुपानी जी, तमिलनाडू के मुख्यमंत्री थिरुई के पनलानी स्वामी जी, आंध्र प्रद अपस्तित अन्य सभी महानुभाव, भाईयों और भेनों, आप सभी को, सभी देशवास्यों को, 2021 की बहुत-बहुत शुब कामना हैं, अनेक-अनेक मंगल कामना हैं. आज नई उर्जा के साथ, नए संकल्पों के साथ, और नए संकल्पों को सिद्ध करने के लिए, तेज गती से आगे बढ़ने का आज शुबहरंब हैं. आज गरीबों के लिए, मद्यमबर के लिए, घर बनाने के लिए, नई टेकनोलोजी देश को मिल रही है. तकनीकी भाषा में आप इसे लाइट हाउस प्रोजेक कहते हैं, मैं मानता हूँ ये छे प्रोजेक बाकई लाइट हाउस प्रकास स्तंभ की तरह है. ये छे लाइट हाउस प्रोजेक देश में हाउसिंग कंस्रक्शन को नई दिशा दिखाएंगे. देश के पुर्व पस्चीम उत्तर दक्षीन हर क्षेत्र से राज्यों का इस अभ्यान में जुटना, कोपरेटिव फेडररिज्म के हमारी भावना को और मजबूत कर रहा है. साथियों, ये लाइट हाउस प्रोजेक अब देश के काम करने के तोर तरीकों का भी एक उत्तम उदाहरन है. हमें इसके पीछे जो बड़े विजन को भी समझना हुगा. एक समय में आवास योजनाएं केंद्र सरकारों की प्राफिक्ता में उतनी नहीं थी, जितनी होनी चाहिए. सरकार घर निर्मान की बारिक्यों और क्वालिटी पर नहीं जाती थी. लेकिन हमें पता है, बीना काम के विस्तार में ये जो बड़लाव किये गए हैं, अगर ये बड़लाव न होते, कितना कठीर होता है। आज देश ने एक अलग एप्रोच चुनी हैं, एक अलग मार्ग अपनाया है। साथियों, हमारे यहां ऐसी कई चीजे हैं, जो प्रक्रिया में बड़लाव किये बिना, ऐसे ही निरंतर चलती जाती है, चलता है, होए दो. हाउसिंग से जुड़ा मामला भी, बिलकुल ऐसा ही रहा है। हमने इसको बदलने की ठानी, हमारे देश को बहतर टक्नलोजी क्यों नहीं मिलनी चाहिए। हमारे गरीब को लंबे समय तक ठीक रहने वाले घर क्यों नहीं मिलने चाहिए। हम जो घर बनाते हैं, वो तेजी से पूरे क्यों नहीं हो। सरकार के मंत्रालों के लिए ये जरूरी है कि वो बड़े और सुस्त स्ट्रक्चर जैसे नहों, बलकि स्टार्ट अप की तरह चुस्त भी हो और दुरस्त भी होने चाहिए। इसके लिए हमने ग्लोबल हाउसिंग टकलोलोजी चैलेंज का आयोजन किया, और दुनिया भर की अग्रणी कमपनियों को हिंदुस्तान में निमंत्रित किया। मुझे खुशी है कि दुनिया भर की 50 से जादा इनोवेटिव कंस्ट्रक्शन टकलोलोजी ने इस समारों में हिस्सा लिया, इस परदा में हिस्सा लिया, इस ग्लोबल चैलेंग से हमें नई टकनलोजी को लेकर इनोवेट और इंक्यूबेट करने का स्कोप मिला है। इसी प्रक्रिया के अगले चरण में अब आज से अलग-अलग साइट्स पर छे लाइट हाउस प्रोजेक्ट का काम शुरू हो रहा है। यह लाइट हाउस प्रोजेक्ट्स आदूनिक टकनलोजी और इनोवेटिव प्रोसेस से बनेंगे। इसमें इन्फास्ट्रक्टर का टाइम कम होगा और गरीबों को जादा रेजिलियन्ट, एफ़र्डिवल और कमफेटिबल गर तयार होंगी। जो एक्सपर्स हैं उन्हें तो इसके बारे में पता है, लेकिन देश वाचियों को भी इनके बारे में जानना जरूरी है। क्योंकि आज यह टकनलोजी एक शहर में इस्तिमाल हो रही हैं, कल को इनीक अविस्तार पूरे देश में किया जा सकता है। साथियों, इंदोर में जो गर बन रहे हैं, वो उनमें इट और गारे की दिवारे नहीं होगी। बलकि प्री फब्रीकेटेड सेंड़ीच पैनल सिस्टिम इसमें इस्तिमाल होगा। राजकोट में टनल के जरिये मोनोलिथिक कॉंक्रिक कंस्रक्शन इस टेकनोलोजी का उप्योग करेंगे। फ्रांस की इस टेकनोलोजी से हमें गती भी मिलेगी और घर आपदाओं को जेलने में ज़्यादा सक्षम भी बनेगा। चेन्नई में अमेरिका और फिंडलेंड की प्री कास्ट कॉंक्रिट सिस्टिम का उप्योग करेंगे। जिससे घर तेजी से भी बनेगा और सस्ता भी होगा। रांची में जर्मनी के 3D कंस्ट्रक्शन सिस्टिम से घर बनाएंगे। इसमें हर कमरा अलग से बनेगा और फिर पूरे स्ट्रक्शर को वैसे ही जोडा जाएगा जैसे लेगो ब्लॉक्स के खिलोनों को जोडते हैं। अगर तला में न्यूजिलेंड की स्टील फ्रेम से जुड़ी टेक्नलोजी से घर बनाए जा रहे हैं। जहां भूकम का खत्रा जादा होता है वहां ऐसे घर बहतर होते हैं। लखनव में केनेडा की टेक्नलोजी यूज कर रहे हैं जिसमें प्लस्तर और पैंट की जरू नहीं पड़ेगी और इसमें पहले से तैयार पूरी दिवारों का उप्योग किया जाएगा। इससे घर और तेजी से बनेंगे। हर लोकेशन पर बारा महिनों में हजार घर बनाए जाएंगे। एक साल में हजार घर। इसका मतलब यह हुआ कि प्रती दीन धाई से तीन घर बनानी की एवरेज आएगी। एक महिने में करीब करीब नब्बे सो मकान बनेंगे और साल भर में एक हजार मकान बनाने का लक्ष है। अगली 26 जन्यवारी के पहले इस काम में यह सफलता पाने का इरादा है। साथियों यह प्रोजेक्ट एक प्रकार से इंक्यूबेशन सेंटर्स ही होंगे। जिससे हमारे प्लानर्स, आर्किटेक्ट्स, एंजीनियर्स और स्टूडन्स सीख पाएंगे और नई टेकनलोजी एक्सपरिमेंट कर पाएंगे। मैं देश भर की इस प्रकार की सभी उनिवर्सिटिक से आगर करता हूँ। सभी एंजीनिंग कॉलेज से आगर करता हूँ। कि इस फिल्ड में जुड़े हुए आपके प्रोफेसर्स, आपकी फैकल्टी, आपके स्टूडन्स। दस-दस-पंद्रा-पंद्रा के ग्रूप बनाएं। एक-एक विक्ये लिए इन छे साइट पर रहने के लिए चले जाएं। पूरी तरह उसका अध्यान करें। वहां की सरकारे भी उनको मदद करें। और एक प्रकार से देश भरके हमारी उनिवर्सिटी के लोग ये जो पाइलोट प्रोजेक्ट हो रहे हैं, एक प्रकार से इंक्यूबेटर हो रहे हैं, वहां जाकर के टेक्नोलोजी और मैं ये चाहूँगा कि हमें आख बन करके किसी टेक्नोलोजी की अड़ोप करने की ज़ देखें और फिर हमारे देश की जरूरत के हिसाब से, हमारे देश के संसाधनों के हिसाब से, हमारे देश की रिक्वार्मेंट के हिसाब से, हम इस टेक्नोलोजी का शेप बदल सकते हैं क्या, उसकी एक्टिविटी बदल सकते हैं क्या, उसकी परफॉर्मस लेवल को बदल सक क्या मैं पक्का मानता हूं हमारे देश के नवजवान ये देखेंगे उसमें जरूर वैल्य एडिशन करेंगे कुछ नयापन जुड़ेंगे और सच मुझ मैं देश एक नई दिशा में तेजगति से आगे बढ़ेगा इसे के साथ साथ गर बनाने से जुड़े लोगों को नई टेकनलोजी से जुड़ी स्कील अपग्रेड करने के लिए सर्टिफिगेट कोर्स भी शुरू किया जा रहा है यह बहुत बड़ा काम है हमने इसके साथ हुमन डिसोर्स डवलप्मेंट स्कील डवलप्मेंट इसको साइमेंटेनिया शुरू किया है ऑनलाइन आप पढ़ सकत है इस नई टेकनलोजी को समझ सकते हैं अब एक्जाम दे करके सर्टिफिकेट प्राप्त कर सकते हैं यह इसलिए किया जा रहा है ताकि देशवासियों को घर निर्मान में दुनिया की बेस्ट टेकनलोजी और मट्रियल मिल सके हैं साथियों देश में ही आधुनिक टेकनलोजी से जूड़ी रीसर्च और स्टार्ट अप्स को प्रमोट करने के लिए आशा इंडिया प्रोग्रेम चलाए जा रहा है इसके माध्यम से भारत में ही 21 सदी के घरों के निर्मार की नई और सस्ती टेकनलोजी विक्सित की जाएगी इस अभ्यान के तहट पाँच सर्वस्रेश टेकनिकों को चैन भी किया गया है अभी मुझे बहतरीन कंस्रक्शन टेकनलोजी पर आधारित किताब और ओनलाइन सेटिफिकेट कोर्स नवरिती इससे जुड़ी पुस्तकों के विमोचन का भी अउशन मिला इन से जुड़ी सभी सात्यों को भी इस एक प्रकारते होलिस्टिक एप्रोच के लिए मैं सभी सात्यों को बहुत-बहुत बदाई देता हूं सात्यों शहर में रहने वाले गरीब हो या फिर मद्दमबर के उन सबसे और इन सबका एक सबसे बड़ा सपना क्या होता है हर किसी का सपना होता है अपना घर किसी को भी पुशिए उसके मन में होता है वह यह गर बना ले बच्चों को जिन्द की अच्छी चली जाएगी वो घर जिसमें उनकी खुशियां जुड़ी होती है, सुख़दुख जुड़े होते हैं, बच्चों की परवरिश जुड़ी होती है, मुश्किल के सबाएं एक गारंटी भी जुड़ी होती है कि चलो कुछ नहीं है, तो ये अपना घर तो है ही है, लेकिन बीते वर्षों में अपने घर को लेकर लोकों का भरोसा तूटता जा रहा था जीवन भर की पूंजी लगा कर गर खरीत तो लिया, पैसे तो जमा कर दिये, लेकिन गर कागज पर ही रहता था, घर मिल जाएगा, इसका भरोसा नहीं रह गया था कमाई होने के बावजूद भी, अपनी जरूरत भर का घर खरीत पाएंगे, इसका भरोसा भी डगबगा गया था वज़, क्योंकि कीमत इतनी जादा हो गई थी, एक और भरोसा जो टूट गया था, वो ये कि क्या कानून हमारे साथ देगा की नहीं देगा अगर बिल्डर के साथ कोई जगड़ा हो गया, मुसिमत आ गई, तो ये भी एक चिंता का विश्य है था हाउसिंग सेक्टर की ये स्थिती हो गई थी, कि किसी गड़बड़ी की स्थिती में सामान्य व्यक्ति को ये भरोसा ही नहीं था, कि कानून उसके साथ खड़ा होगा और साथियों इन सबसे वो किसी तरह निपड़ कर आगे बढ़ना भी चाहता था, तो बैंक की उची ब्याच, कर्ज मिलने में होने वाली मुश्किले, उसके और इन सपनों को फिर एक बार नीचे पस्त कर देती थी, कि आज मुझे संतोष है कि बीते छे वर्षों में देश में जो कदम उठाए गए हैं, उसने एक सामान्य मानवी का, खास करके मेहनत कस मध्यंबर्गी परिवार का, ये भरोसा लोटाया है, कि उसका भी अपना घर हो सकता है, अपना मालिकी का घर हो सकता है, अब देश का फोकस है गरीब और मध्यंबर्गी जर्रतों पर, अब देश ने प्रात्फिक्ता दी है, शहर में रहने वाले लोगों की संवेदनाओं को, उनकी भावनाओं को, प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट, शहरों में बहुती कम समय में लाखों गर बना कर दिये जा चुके हैं, लाखों गरों के निर्मार का काम जारी भी है, साथियों, अगर हम पी एम आवास योजना के तहट बनाए गए, लाखों गरों के काम पर नज़र डाले, तो उसमें इनोवेशन और इंप्लिमेंटेशन दोनों पर फोकस मिलेगा, बिल्डिंग मेटरियल्स में से मैं स्थानिय जरुतों और घर के मालिक की अपेशाओं के अनुसार इनोवेशन नजर आएगा, गर के साथ-साथ दूसरी योजनाओं को भी एक पैकेज के रूप में इससे जोड़ा गया है, इससे जो गरीब को घर मिल रहा है, उसमें पानी, बिजली, गैस, ऐसी जो उसकी आवशक सुविदाएं हैं, ऐसी अनेक सुविदाएं सुनिस्षित की जा रही हैं, इतना ही नह पार दर्शिता सुनिस्षित करने के लिए हर गर की जीयो टेकिंग की जा रही है, जीयो टेकिंग के कारण हर चीज का पता चलता है, इसमें भी टेकनलोजी का पूरा इस्तवाल किया जा रहा है, गर निर्मान के हर स्टेज की तश्वीर, वेब साइट पर अपलोड करनी गर बनाने के लिए जो सरकारी मदद है, वो सीधे लाबारती के बैंक खाते में बेजी जाती है, और मैं राज्यों का भी आभार व्यक्त करूंगा, क्योंकि इसमें वो भी बहुत सक्रियता से साथ चल रहे हैं, आज कई राज्यों को इसके लिए सम्मानित करने का भी मुझ इस राज्यों को जो विजई हुई हैं, जो आगे बढ़ने के लिए मादान में आये हैं, उन सभी राज्यों को विशेश रुप से बधाई देता हूँ, साथियों, सरकार के प्रयासों का बहुत बड़ा लाब शहरों में रहने वाले मद्द्द्द्द्द्द्द्द्द् अपने पहले घर के लिए एकताय राशी के होम लोन पर ब्याज में छूट दी जा रही हैं, अभी कोरोना संकट के दौरान भी सरकार ने होम लोन पर ब्याज में छूट की विशेश योजना शुरू की, मद्द्द्द्द्द्द्द के सात्यों के जो घर बर्सों से अधूरे पड़े थे, उनके लिए 25,000 करोर रुपिय का विशेश फंड भी बनाया गया है, साथ क्यों इन सारे फैंसलों के साथ ही लोगों के पास अब रेरा जैसा कानून की शक्ती भी है रेरा ने लोगों में ये भरोसा लोटाया है कि जिस प्रोजेक्ट में वो पैसा लगा रहे हैं वो पूरा होगा उनका घर अब फ़सेगा नहीं आज देश में लगभग साथ हजार रियल एस्टेट प्रोजेक्ट्स रेरा के तहत रेजिस्टर है इस कानून के तहट हजारों सिकायतों का निप्टारा किया जा चुका है यानि हजारों परिवारों को उनका घर मिलने में मदद मिली है साथियों Housing for All यानि सब के लिए घर इस लक्ष की प्राप्ति के लिए जो चौत तरफा काम किया जा रहा है वो करोडों, गरीबों और मद्यमबर्ग परिवारों के जीवन में बड़े परिवर्तन ला रहा है ये घर गरीबों के आत्म विश्वात को बढ़ा रहे हैं ये घर देश के युवाओं के सामर्त को बढ़ा रहे हैं इन घरों की चावी से कई द्वार एक साथ खुल रहे हैं जब किसी को घर की चावी मिलती है न तब ओक दरवाजा या चार दिवार इतना तक नहीं होता है जब घर की चावी हाथ आती है तो एक सम्मान पूर्ण जीवन का द्वार खुल जाता है एक सुरक्षित भविश्य का द्वार खुलता है जब घर के मकान के मालिकी का हक आ जाता है दीचा वचावी मिलती है तब बचत का भी द्वार खुलता है अपने जीवन के विस्तार का द्वार खुलता है 35 लोगों बीच में, समाज में, ग्याती में, विरादरी में एक नई पहचान का द्वार खुल जाता है एक सम्मान का भावर लोटाता है आत्मन विश्वास बनपता है यह चाभी, लोगों के विकास का उनकी प्रगति का द्वार भी खोल रही है इतना ही नहीं ये चावी भले ही दरवाजे की चावी होगी लेकिन वो दिमाग के भी वो ताले खोल देती है जो नए सपने संजोने लग जाता है नए संकल्पस की बढ़ चलता है और जीवन में कुछ करने के सपने नए तरीके से बुनने लग जाता है इस चावी की इतनी ताकत होती है साथियों पिछले साल कोरोना संक्र के दोरान ही एक और बड़ा कदम भी उठाया गया है ये कदम है एफ़रेबल रेंटल हाउसिंग कॉम्पलेक्स ये योजना इस योजना का लक्ष हमारे वो स्रमिक साथी है जो एक राज्य से दूसरे राज्य में या फिर गाउं से शहर आते हैं कुरोना के पहले तो हमने देखा था कि कुछ जगा से अन्य राज्य से आये लोगों के लिए अनापशना अब कभी कभी वाते बोली जाती थी उनको अपमानित किया जाता था लेकिन कुरोना के समय सारे मद्दूर अपने अपने यहां वापिस गए तो बाकियों को पता चला कि इनके बिना जिंदगी जीना कितना मुश्किल है कारोबार चलाना कितना मुश्किल है उद्जोग धंदे चलाना कितना मुश्किल है और हाथ पैर जोड़ करके लोग लगे वापिस आओ वापिस आओ कोरोना ने हमारे स्रमीकों के सामर्थे को और सम्मान को जो लोग स्विकार नहीं करते थे उनको स्विकार करने के लिए मजबूर कर दिया हमने देखा है कि शहरों में हमारे इन समर्थे को उचीत किराये पर मकान उपलब्द नहीं हो पाते इसके काना छोटे-छोटे कमन में बड़ी संख्या में स्रमीकों को रहना पड़ता है इन जगों पर पानी, बिजली, ट्वालेट से लेकर अस्वच्छता ऐसी अनेक समस्याय भरी पड़ी रहती है राष्ट की सेवा में अपना स्रम लगाने वाले ये सभी साथी गरीमा के साथ जीवन जीए ये भी हम सभी देश्वासियों का दाईत्व है इसी सोच के साथ सरकार उद्लोगों के साथ और दूसरे निवसकों के साथ मिलकर उचीत किराये वाले घरों का निर्मान करने पर बल दे रही है कौशिश ये भी है कि आवास उसी इलाके में हो जहां वो काम करते हैं साथियों रियल एस्टेट सेक्टर को प्रोच्साहित करने के लिए भी निरंतर निर्णे लिए जा रहे हैं खरीदारों में उत्साह बढ़ाने के लिए घरों पर लगने वाले टैस्ट को भी बहुत कम किया जा रहा है सस्ते घरों पर जो टैक्स पहले आठ परसंट लगा करता था वो अब सिर्फ एक परसंट है वहीं सामान्य घरों पर लगने वाले बारा परसंट एक्स की जगह अब सिर्फ पांच प्रतिशत जी एस्टी लिया जा रहा है सरकार ने इस सेक्टर को इनफा स्ट्रक्चर की भी माननेता दी हैं ताकि उन्हें सस्ती दरों पर कर्ज मिल सके साथियों बीते सानों में जो रिफॉर्म्स किये गए हैं उसमें कंस्ट्रक्शन परमीट को लेकर तीन साल में ही हमारी रेंकिंग एक सो पचासी से जीदी 27 पर आप पहुँची हैं कंस्ट्रक्शन से जूड़ी परमीशन के लिए ओनलाइन व्यवस्ता का विस्तार भी 2000 से जादा सहरों में हो चुका है अब इस नए साल में इसको देश भरके सभी शहरों में लागू करने के लिए हम सभी को मिलकर काम करना है साथियों इंफास्ट्रक्शर और कंस्ट्रक्शन पर होने वाला निवेश और विशेश कर हाउसिंग सेक्टर पर किया जा रहा खर्च अर्थ व्यावस्ता में फोर्स मल्टिप्लायर का काम करता है इतनी बड़ी मात्रा में स्टील का लगना, सीमेंट का लगना, कंस्ट्रक्शन बट्रियल का लगना पूरे सेक्टर को गती देता है, इससे डिमांड तो बढ़ती ही है, रोजगार के भी नए अवसर मनते हैं देश का रियल एस्टेट सेक्टर निरंतर मजबूत हो, इसके लिए सरकार की कोशिश लगातार जारी है मुझे विश्वात है कि हाउसिंग फर आल का सपना जरूर पूरा होगा, गावों में भी इन वर्षों में दो करोर घर बनाए जा चुके हैं इस वर्ष हमें गावों में बन रहे गरों में भी और तेजी लानी हैं, शहरों में इस नई टेक्नोलोजी की विस्तार से भी गरों के निर्माण और डिलिवरी दोनों में ही तेजी आएगी अपने देश को तेज गती से आगे बढ़ाने के लिए हम सभी को तेज गती से चलना ही होगा मिलकर के चलना होगा, निर्धारिक दिशा में चलना होगा, लक्ष को ओजल होने देना नहीं है और चलते रहना है और इसके लिए तेज गति से फैसले भी लेने ही होंगे इसी संकल्प के साथ मैं आज आप सब को इस छे लाइट हाउस एक प्रकार से हमारे नई पीड़ी को हमारे टेक्नलोजी और एंजिनियन के विद्यारतियों के लिए यह सबसे ज़्यादा उपयोगी हो यह मेरा इच्छ सबसा रहेगी कि मैं चाहूंगा सभी university को मैं चाहूंगा सभी colleges इस प्रकार के जो महात्रपर्मोंट्रोजेक्त होते हैं उसका ज्यम्कर नहैं जाकर के देखना चाहिए कि कि कैसे हो रहा है के टेकलोर्जी का उप्योग कैसे होता है, हिसाब के ताब कैसे लगाया जाता है, यह अपने आप में सिख्षा का बहुत बड़ा एक दायरा बन जाएगा, और इसलिए मैं देश के सभी यूआ इंजीनियरों को टेक्नीशनों को विशेश रुप से नमंतर देता हूँ, इस इस नव वर्ष की बहुत बहुत शुप कामना है, इस छे लाइट हाउस के लिए बहुत बहुत शुप कामना है, बहुत बहुत धन्यवाद